नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल the active tarun में। मैं हूं आपका दोस्त तरुण और स्वागत करता हूं आज की एक और Nfo अपडेट की वीडियो में। आज का जो Nfo मैं लेके आपके सामने आया हूं वो है हमारा कोटक म्यूचुअल फंड हाउस की तरफ से। जो Nfo है उसका पूरा नाम है kotak nifty 50 equal weight index fund. इसके अंदर आपके सामने एक टर्म आ रही है जिसका नाम है निफ्टी 50, जो कि सभी को पता है कि क्या है, और एक है इक्वल वेट इंडेक्स। अब ये इक्वल वेट इंडेक्स क्या है, इसी को समझाने के लिए मैंने स्पेशली ये वीडियो बनाई है, जिससे कि अगर आप इसमें इन्वेस्ट निवेश करना चाहते हैं, आप इसमें निवेश करना चाहते हैं या इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि भैया ये फंड एक्चुअल में हो है क्या। कभी आप इसको निफ्टी 50 समझ के इन्वेस्ट कर दें, ये निफ्टी 50 की तरह नहीं है, इस चीज़ का ध्यान। तो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहली बात, जब आप इस Nfo को अप्लाई करेंगे तो आपको एक यूनिट का जो प्राइस पड़ेगा वो पड़ेगा दोस्तों 10। दूसरी बात, ये एक ओपन एंडेड फंड है, इसके दो प्लान लॉन्च हो रहे हैं, एक है आपका डायरेक्ट प्लान और एक है रेगुलर प्लान। डायरेक्ट के अंदर और रेगुलर के अंदर दो दो स्कीम्स होती हैं, एक होता है आपका ग्रोथ और एक होता है I D C W. तो आपको जो इन्वेस्ट करना है वो करना है डायरेक्ट ग्रोथ के अंदर, और अगर आप किसी कंसल्टेंट के थ्रू, एडवाइजर के थ्रू कर रहे हैं तो आपको रेगुलर जो आपका प्लान रहेगा उसके अंदर इन्वेस्ट करना है। वो आपकी इच्छा है, आप डायरेक्ट में जाते हैं, रेगुलर में जाते हैं, आपकी इच्छा है। मेरा सजेशन रहेगा डायरेक्ट में जाए, वो ज़्यादा। आगे चलते हैं, ओपनिंग जो डेट है वो है दोस्तों इसकी 2 दिसंबर, मतलब आज 30 नवंबर है, परसों से लॉन्च हो जाएगा और 16 दिसंबर तक ये पूरा का पूरा लॉन्च रहेगा। 14 दिन तक आप इसके अंदर इन्वेस्ट कर पाएंगे। और मिनिमम जो एस I P amount है वो है इसके अंदर 100 रुपये, और मिनिमम लमसम अमाउंट भी है वो भी है 100 रुपये। तो खास बात यह है कि जो भाई ऐसे हैं जो कि बिल्कुल या तो म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए टेस्ट करना चाहते हैं, या फिर उनके पास सेविंग कम है, या जो बहुत गरीब परिवार से रिलेट करते हैं, कम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो वो सिर्फ 100 रुपए से भी अपनी इन्वेस्टमेंट इसमें कर सकते हैं। 100 रुपए से करो, 200 रुपए से करो, 500 रुपए से करो, ये आपकी मर्जी है। फंड हाउस ने पूरी की पूरी इन्वेस्टमेंट जो है मिनिमम 100 रुपए से चालू की हुई है, तो आप लोग आराम से कर सकते हैं। तीसरी बात, जो बेंचमार्क है इसका वो इक्विटी इंडेक्स लिखा हुआ है, जो इनकी वेबसाइट पर है उसमें इक्विटी इंडेक्स लिखा है। तो इसका मतलब ये है कि भाई देखो, ऐसा तो नाम से क्लियर हो रहा है कि निफ्टी 50 इसका इंडेक्स होने वाला है, क्लियर है। तो जहां तक मुझे लगता है निफ्टी 50 ही होना चाहिए, और इसके अलावा तो कौन सा इंडेक्स होगा। और आगे चलें, एग्जिट लोड की बात करें तो एग्जिट लोड के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन जो एग्जिट लोड है वो बहुत ही कम रहेगा, 30 दिन मैक्सिमम 30 दिन के लिए रहेगा, और रहेगा भी तो 0.25%, 0.35%, इससे ज़्यादा नहीं रहने वाला, और मैक्सिमम एक महीना होगा, और उसके बाद तो आप निकालोगे तो 0% रहेगा। क्यों? क्योंकि ये एक इंडेक्स फंड। दोस्तों अभी तक चैनल पे बने हुए हैं, सब्सक्राइब नहीं करा है, नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अब बात करेंगे भैया रिटर्न्स की, कि रिटर्न्स कितने होने वाले हैं। ये आपका जो इक्वल वेट इंडेक्स है ये क्या है, आपको इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है, और कितने साल के लिए करना है, और किन लोगों को करना है।
सबसे पहली बात, इक्वल वेट इंडेक्स क्या है आप समझ लीजिए। हमारे जो निफ्टी फिफ्टी है ना, उसके अंदर बहुत सारे इंडेक्सेस हैं, आपने नाम सुने होंगे। एक तो है हमारा निफ्टी फिफ्टी, जिसके अंदर देश के पचास बड़ी कंपनी शामिल है। निफ्टी फिफ्टी के बारे में सब जानते हैं। उसके बाद निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी आता है, एक सुना होगा, एक आपने सुना होगा निफ्टी फिफ्टी इक्वल वेटेज, एक आपने देखो इक्वल वेट है। इसके अलावा आपने निफ्टी फिफ्टी और मोमेंटम फंड्स 250 मोमेंटम फंड देखे हैं, एक है निफ्टी 230 मोमेंटम फंड। इस तरीके के आपने बहुत सारे टर्म्स देखे हैं। तो ये जो इक्वल वेट वाला जो टर्म आ रहा है ना, इसका मतलब ये है कि निफ्टी फिफ्टी के अंदर अगर नॉर्मल जो index fund है, जो आपका जैसे कि मान लीजिए कोई भी निफ्टी फिफ्टी index fund है, अगर आप उसमें इन्वेस्ट करेंगे तो उसमें होता क्या है कि जो आप जैसे हजार रुपये इन्वेस्ट करते हैं तो हजार रुपये जो इन्वेस्ट होते हैं वो होते हैं जो कंपनीज की कैपिटलाइजेशन होती है उसके हिसाब से उसके अंदर पैसा जाता है। लेकिन जो इक्वल वेट होता है, इसका मतलब ये है कि पचास कंपनियों में पचास की पचास कंपनियों में आपका पैसा लगेगा और बराबर मात्रा में लगेगा। मतलब अगर रिलायंस के अंदर सौ रुपये लगेंगे तो जो दूसरी कंपनी है, मान लीजिए कोई छोटी कंपनी है, लार्ज कैप के अंदर नई कंपनी है, कोई एनटीपीसी है, जो भी है उसका, तो उसके अंदर भी सौ रुपये ही लगेंगे। सबके अंदर पचास की पचास कंपनी में बिल्कुल इक्वल अमाउंट पैसा लगेगी। अगर वैसे निफ्टी फिफ्टी में करते हैं उसमें इक्वल अमाउंट नहीं लगती है, कैपिटलाइजेशन वगैरह के हिसाब से लगती है। अलग मेथड्स होते हैं लगाने के, कैपिटलाइजेशन भी होता है, कुछ और भी होता है। एक्चुअल में क्या होता है देखिए मुझे पता नहीं है, लेकिन ज़्यादा मुझे लगता है वो मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से ही पैसा लगता है उसके अंदर। लेकिन ये इक्वल वेट के अंदर सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि पचास की पचास कंपनी के अंदर बराबर पैसा लगेगा सबके अंदर। मतलब ये समझ लीजिए आपने हजार रुपये इन्वेस्ट करे तो डिवाइड बाय फिफ्टी करके जो निकला सबके अंदर बराबर, इस तरीके से पैसा लगा। तो ये थोड़ा सा अलग है निफ्टी फिफ्टी से। तो अब आप पूछेंगे भैया इसके अंदर रिटर्न्स वगैरह कितने मिल जाएंगे, तो देखो यार जहां पर बात आती है निफ्टी फिफ्टी की, तो रिटर्न्स जो है ना वो ऐसे पंद्रह परसेंट के आसपास मिलने चाहिए, क्योंकि निफ्टी फिफ्टी पंद्रह परसेंट देता है और इसके अंदर कंपनियां भी वही होने वाली हैं, तो क्या ही फर्क पड़ जाएगा इसके अंदर, क्योंकि इक्वल वेट वेट है तो इसलिए थोड़े से रिटर्न्स बढ़ सकते हैं, क्योंकि जो बड़ी कंपनियां होती है उनके रिटर्न कम रहते हैं, जो थोड़ी दूसरी कंपनियां होती है उनके रिटर्न ज़्यादा होते हैं। तो इसलिए हो सकता है कि इसके रिटर्न जो साढ़े पंद्रह परसेंट हो जाए, पौने सोलह परसेंट हो जाए या सोलह परसेंट हो जाए, खींच खाच के। अब उसमें से आप एक्सपेंस रेशियो हटाओगे तो चार्जेस आपके जो हैं, एक्सपेंस रेशियो जो है या चार्जेस घटाओगे तो रिटर्न्स वैसे भी कम हो जाएंगे। पंद्रह साढ़े पंद्रह परसेंट के आसपास होने चाहिए, लॉन्ग टर्म की बात कर रहा हूँ, लॉन्ग टर्म में इतने इन्वेस्ट निकल के आने चाहिए। अब बात करें भैया किसको इन्वेस्ट करना है, तो देखो यार मेरी सलाह तो ये है कि निफ्टी फिफ्टी के अंदर आपको इन्वेस्ट ही करना है तो जो हमारे नॉर्मल निफ्टी फिफ्टी के फंड्स होते हैं ना, आप उसमें इन्वेस्ट कर दो। ये इक्वल वेट और दूसरे जो आपके आते हैं मोमेंटम मोमेंटम इसके अंदर क्या ही इन्वेस्ट करके फायदा है। सबसे बढ़िया ये है कि जो प्रॉपर जो माने हुए जो इंडेक्सेस हैं उसके अंदर इन्वेस्ट करो, सबसे बढ़िया। जैसे हमारे स्मॉल कैप 250 हो गया, मिड कैप 150 हो गया, निफ्टी 50 हो गया, इस तरीके के जो फंड्स है ना, इंडेक्सेस हैं, उसके अंदर इन्वेस्ट करो तो थोड़ा सा मजा भी आता है। ये पुराने इंडेक्सेस हैं, अच्छी कंपनी है और इनकी जो रेपुटेशन है वो भी ज़्यादा है। बाकी अगर आप फिर भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कंपनियां वही रहने वाली हैं, कंपनियों ज़्यादा फर्क तो है नहीं, बस जो इन्वेस्टिंग की जो अमाउंट है बस उसी में चेंज है, बाकी तो सब कुछ वही रहने। ठीक है, किसको इन्वेस्ट करना है? जो कि लार्ज कैप के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते थे वो लार्ज कैप में ना करके इसके अंदर कर दें, बात एक ही है। उसमें भी वही कंपनियां हैं, इसके अंदर वही कंपनी है, है ना। और ऑलरेडी अगर लार्ज कैप के अंदर इन्वेस्ट करके बैठे हो तो इसके अंदर करने की जरूरत नहीं है। और इसके अंदर वही लोग इन्वेस्ट करें जो कि कम से कम तीन चार साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं। दूसरा, जो कि रिस्क कम लेना चाहते हैं और आपको सुरक्षा ज़्यादा चाहिए, मतलब जो रिटर्न है उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर लेंगे, थोड़े बहुत कम ले लेंगे, लेकिन पैसा भैया उनको कम नहीं चाहिए, उनको पैसा पूरा सुरक्षित चाहिए। तो उनके लिए भैया ये फंड बना हुआ है, स्पेशली उन्हीं के लिए। तो दोस्तों ये पूरा का पूरा इस फंड का ताना बना है। अब साथ में एक इन्फॉर्मेशन और पास देना चाहता हूँ आपको, जो भाई भी अपना नया पोर्टफोलियो बनवाना चाहता है या फिर अपना Portfolio Review कराना चाहता है, वो भाई व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, उस पर जाके अपना नया पोर्टफोलियो बनवाना चाहता है या क्रिएट कराना चाहता है, रिव्यू कराना चाहता है, करवा सकता है। नौ सौ निन्यानवे में व्हाट्सएप पे जाके आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में जाके आप चेक कर लीजिएगा। ठीक है, आज के लिए जय हिंद।